नमस्कार दोस्तों, आप सबका फिर से स्वागत है हमारे एक और वीडियो में। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम जानने वाले हैं कि पेपर प्लेट मशीन में करंट क्यों आता है और उसे कैसे ठीक करें। तो दोस्तों, आज हम इस वीडियो में आप लोग को सारी जानकारी देने वाले हैं कि करंट क्यों आता है मशीन में और उसे कैसे ठीक करें। दोस्तों, जब हम पेपर प्लेट मशीन पहली बार लगाते हैं ना, तो हम लोग को कोई बताने वाला नहीं होता है कि ये जो दो तार दिख रहे हैं आपको, इसे हम कहाँ लगाएं, नट के अंदर बाहर लगाएं या फिर नट के अंदर लगाएं। ये हम लोग कंफ्यूज हो जाते हैं, लेकिन हम लोगों को कोई बताने वाला नहीं होता है। इस कारण हम हमें लगता है कि हम इस नट को खोल के अंदर लगाएंगे तार को और नट को बाहर से लगाएंगे तो हमारा ये तार है वो नहीं निकलेगा। लेकिन यहीं पे हम गलती कर जाते हैं, क्योंकि हम लोग को बताता नहीं है और हम लोग को जो अच्छा लगता है वो हम कर देते हैं। हम नट को बाहर करते हैं और तार को अंदर करते हैं, इसी कारण मशीन में पूरे करंट आ जाता है। क्योंकि दोस्तों, ये जो नट होता है ये हम लोग को सेफ्टी होता है और जब तक इस सेफ्टी को हम क्रॉस नहीं करेंगे तो हमारा मशीन में करंट नहीं आएगा। लेकिन हम ये सेफ्टी को करंट पार कर देते हैं तो मशीन में करंट आता है, क्योंकि इसका यही मेन कारण है। जल्दी आप वायरिंग करते हैं तो आप इस तार को अच्छी तरह से फोल्ड कीजिए। फोल्ड करने के बाद नट को अंदर रखिएगा और तार को बाहर रखिएगा। यदि आपका तार बाहर रहता है तो आपके मशीन में करंट नहीं आएगा। यदि आपके मशीन में करंट आता है तो आप समझ जाइए कि हमारे वायरिंग का एक भी तार इस हीटर में चिपक रहा है। यदि इस हीटर में चिपकता है तार, चाहे इसका हो या फिर इसका हो, दोनों का खास ध्यान दीजिएगा। यदि आप लोग के मशीन में करंट आता है तो आपके इसी कारण मशीन में करंट आ सकता है। यदि आपको ऐसा आ रहा हो तो आप चेक कर लीजिएगा कि हमारा तार कहीं हीटर में चिपक तो नहीं रहा है। और हाँ, यदि आप लोग पेपर प्लेट मशीन चलाते हैं तो जब भी आप मशीन को ऑन करते हैं, ऑन करने से पहले आप टेस्टर से उसको छू लीजिए कि उस मशीन में करंट तो नहीं आ रहा है। क्योंकि दोस्तों, हम जब भी वायरिंग करते हैं ना तो कुछ ना कुछ गड़बड़ हो जाती है, इसीलिए इस चीज़ का खास तौर पर ध्यान रखें कि हमारे मशीन में करंट तो नहीं आ रहा है। तो आइए दोस्तों, मिलते हैं आप लोग को नेक्स्ट वीडियो में। आशा करता हूँ कि आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर जरूर करें, ताकि इस तरह का नए नए वीडियो आप लोग के पास जल्द से जल्द पहुँचे।